Hello everyone, welcome to LCT। दोस्तों, रिवर्स ऑफ J&K को स्टडी करेंगे हम। ये रिवर्स ऑफ J&K के ऊपर लेक्चर नंबर वन होगा, लेकिन अगर हम ज्योग्राफी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर की बात करें तो उसमें ये लेक्चर नंबर फोर है। लेक्चर नंबर वन में जैसे आपको मालूम है हमने फिजियोग्राफी की, उसके बाद लेक्चर नंबर टू में हमने क्लाइमेट को स्टडी किया, लेक्चर नंबर थर्ड में हमने सॉइल्स को स्टडी किया और लेक्चर नंबर फोर में हम रिवर्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर को स्टार्ट करेंगे। इसकी एक अलग से भी मैं एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा क्योंकि बहुत सारे रिवर्स हैं, बहुत सारे हैं नहीं, लेकिन जो भी रिवर्स हैं उनको हमने अच्छे से डिटेल में स्टडी करना है। जो जो एग्जाम में पूछे जाते हैं हर एक चीज़ को मैक्सिमम कवर करने की कोशिश करेंगे, मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा मैं आपको इन सभी लेक्चर्स के अंदर। तो अब सबसे पहले देखते हैं जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो मेन रिवर्स हैं वो कौन कौन से हैं। देखो, इंदस रिवर की अगर हम बात करें तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि इंदस रिवर जो मेन रिवर है वो जम्मू कश्मीर से नहीं बहता, लेकिन इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जैसे झेलम है, चिनाब है, रवि है, तवी है और बाकी कुछ दरिया हैं जो जम्मू एंड कश्मीर से बहते हैं। इंदस जो है ये लद्दाख से बहता है, ठीक है। लेकिन हमने बाकी जो रिवर्स हैं, जैसे मैंने कहा इसकी जो बाकी ट्रिब्यूटरीज हैं उनको अच्छे से स्टडी करना है, तो उसके लिए इंदस को जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इंदस से भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, इंदस वाटर ट्रीटी से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। तो उस सब को अच्छे से डिटेल में इसमें हम आ, इस लेक्चर के अंदर स्टडी करेंगे और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे उनको भी हम देखेंगे किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो सब भी हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं इंदस रिवर को। देखिए, जो इंदस रिवर है, कोई भी रिवर हो, कोई भी रिवर पढ़ना हो तो देखो उसका तरीका क्या होता है। सबसे पहले उसका ओरिजिन जानना होता है कि वो निकलता कहाँ से है, क्योंकि कई बार पूछा जाता है एग्जाम में इस दरिया का सोर्स क्या है, इस दरिया का ओरिजिन क्या है, ओके, या उसका हेड स्ट्रीम पूछा जाता है। उसके बाद वो बहकर कहाँ जाता है, उसका माउथ यानी वो ड्रेन किस में होता है या मर्ज किस दरिया में होता है या किस समंदर में, किस वाटर बॉडी में वो मर्ज हो जाता है, वो याद रखना होता है। उसके अगर कोई, उसके ऊपर अगर कोई इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, कोई पावर प्रोजेक्ट है या कोई मल्टी पर्पज़ प्रोजेक्ट बना हुआ है उसके बारे में पूछा जाता है, कोई बैरेज बना हुआ है उसके बारे में पूछा जाता है, या वो किसी मेन सिटी से गुजरता है, किसी सिटी की वो लाइफ लाइन है, तो ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन सब को कवर करने की कोशिश करेंगे जो जो इंदस रिवर के रिलेटेड एग्जाम में पूछा गया है आज तक और जिसके चांसेस बनते हैं वो सब इस लेक्चर के अंदर मैं डिस्कस करूँगा। देखो, सबसे पहले बात करते हैं ओरिजिन की, ठीक है, यानी ये निकलता कहाँ है। तो देखो, तिब्बत के अंदर मानसरोवर नाम की लेक है, आपने सुना होगा, इसके बारे में काफ़ी मशहूर लेक है। तो यहाँ पर एक ग्लेशियर है, बोखार छू ग्लेशियर, ओके। तो इस बोखार छू ग्लेशियर जो south of Mount Kailash, Mount Kailash के साउथ में है, वहाँ से इस इंदस रिवर का ओरिजिन होता है। और फिर उसके बाद लद्दाख में एंटर होता है, फिर गिलगित बल्तिस्तान में एंटर होता है, फिर पाकिस्तान में एंटर होता है और फाइनली ये अरेबियन सी में जाकर मिल जाता है, ओके। अब ये तो रहा थोड़ा ऊपर ऊपर से, इसको ज़रा मैप के ज़रिए मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ ताकि चीज़ें अच्छे से क्लियर में बैठे, अच्छे से माइंड में बैठ जाए, अच्छे से क्लियर रहे आपको, ठीक है। देखो, ये यहाँ पर मैप में आप देख सकते हैं, ये इंदस यहाँ तिब्बत से निकलता है, ठीक है, ये जो मैं मार्क कर रहा हूँ यहाँ से निकल रहा है और फिर ये इंटर होता है इंडिया में, कहाँ, लद्दाख में।
तो लद्दाख में जब ये इंटर होता है तो ये दो रेंजेस के बीच में, दो माउंटेन रेंजेस के बीच में चल रहा होता है। इसके ऊपर से जो रेंज आ रही होती है, जो येलो कलर्स में बना रहा हूँ क्योंकि मैप में बनी नहीं है, इसको बोलते हैं लद्दाख रेंज। और इस रिवर के नीचे से जो रेंज आ रही होती है उसको बोलते हैं ज़ंस्कार रेंज। तो दो रेंजेस के बीच में से जा रहा होता है साउथ वेस्टर्न डायरेक्शन में। ओके, तो इस तरह से ये आगे बढ़ रहा होता है और जब ये आगे बढ़ रहा होता है लद्दाख रेंज जैसे ही ये पार करता है, यानी ये जो ऊपर वाली येलो लाइन है ये पार करेगा, ऊपर से आप देख सकते हैं यहाँ पे श्योक नदी आ रही है, ठीक है। तो ये जो श्योक नदी है ये आकर इसमें मिल जाती है सबसे पहले। ओके, अब ये श्योक इसकी ट्रिब्यूटरी बन गई, लेकिन श्योक में याद रखना, श्योक में एक और नदी मिलती है, ये ऊपर से थोड़ी सी जो दिखाई दे रही है नुब्रा रिवर। नुब्रा रिवर श्योक में मिलती है और श्योक जो है वो खुद किस में मिलती है, वो इंदस में आकर मिल जाती है, ठीक है। तो इसी तरह से फिर ये लद्दाख से होते हुए फिर ये गिलगित बल्तिस्तान में इंटर होता है और गिलगित बल्तिस्तान से फिर चलते चलते इसमें बाकी बहुत सारे रिवर्स इसमें मिल जाते हैं। पाकिस्तान में याद रखना चिलास दर्दिस्तान नाम का रीजन है, वहाँ पर चिलास नाम की जगह है, वहाँ पर ये पाकिस्तान में इंटर होता है और इंटर होते आगे बढ़ता है, आगे बढ़ता है कंटिन्यू, और इसमें बाकी रिवर आकर इसमें मिलते हैं। यहाँ सुलेमान रेंज से निकलते हुए बहुत सारे रिवर है, जैसे ये जोहोब है, तोची है, काबुल रिवर जो काबुल से आता है वो भी इसमें मिलता है यहाँ अटक के पास। उसके बाद स्वात रिवर आकर इसमें मिलता है, ये कुन्नर रिवर आकर इसमें मिलता है, ये सब आकर इस रिवर में मिलते जाते हैं और ये रिवर अपनी जर्नी कंटिन्यू रखता है। जम्मू कश्मीर से बात करें तो कौन कौन सा रिवर आता है, आप देख सकते हैं ये चनाब रिवर आ रहा है, चनाब, ये झेलम रिवर आ रहा है, ये चनाब में मिल जाएगा। फिर ये दोनों मिलकर इन दोनों रिवर्स के अंदर रवि आकर मिल जाएगा। फिर ये तीनों रिवर इसी तरह से आगे चलेंगे, इनमें सतलुज मिल जाएगा और सतलुज में पहले ही यहाँ पर ब्यास पंजाब में मिल चुका होगा। तो फिर ये पांचों रिवर जब ये मिल जाते हैं तो इन पांचों रिवरों को जो मिल जाते हैं ये ये मिलते हैं पांचों रिवर कहाँ पर, यहाँ मुजफ्फरगढ़ में, उच शरीफ के पास, पाकिस्तान के अंदर। और पांचों रिवर जब मिलते हैं तो इनका नाम पड़ता है पंजनड़। तो ये पंजनड़ आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये पंजनड़ लिखा हुआ है। तो पंजनड़ जो है फिर इंदस के साथ जाकर मिलता है कहाँ पर, मिठन कोट के पास पाकिस्तान के अंदर, वहाँ पर ही मिल जाते हैं। ओके, तो ये रहा थोड़ा सा इसकी जर्नी, कैसे ये रिवर चलता है, कहाँ पर होता है। इस मैप में भी आप देख सकते हैं जो बाकी ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है। ये इंदस यहाँ से निकला, लद्दाख में एंटर हुआ, फिर उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान से होते हुए पाकिस्तान में ये चिलास दर्दिस्तान नाम के रीजन में एंटर होता है और फिर आगे बढ़ता है और फिर इसके अंदर ये झेलम चनाब के साथ मिल जाता है, चनाब में रवि आकर मिल जाता है, फिर ये आगे बढ़ते हैं, फिर ये सतलुज इसमें मिल जाता है, सतलुज में पहले ही ब्यास मिल चुका होता है और ये पांचों रिवर मिलकर पंजनड़ बनाते हैं, मुजफ्फरगढ़ के अंदर मिलते हैं उच शरीफ के पास, और फिर ये पंजनड़ मिलकर जो है ये इंदस में मिल जाता है कहाँ पर, मिठन कोट के पास पाकिस्तान के अंदर, ठीक है। ये रही थोड़ी सी ऊपर ऊपर की कहानी इंदस के बारे में जो मैंने आपको मैप के ज़रिए समझाई। अब इसको देखते हैं यहाँ पर थ्योरी में क्या लिखा हुआ है। तो जैसे मैंने आपको कहा बुखारचू ग्लेशियर से निकलता है मानसरोवर लेक के पास, साउथ ऑफ माउंट कैलाश। उसके बाद इंडिया में लद्दाख में इंटर होता है लेह सिटी के साथ साथ नॉर्थ वेस्टर्न डायरेक्शन में चलता है लद्दाख रेंज और ज़ंस्कार रेंज के बीच में। ये पूछा जा सकता है किन दो रेंजेस के बीच में इंदस जो है वो चलता है।
उसके बाद श्योक रिवर, जैसे ही लद्दाख रेंज को ये पार करता है, श्योक नदी आकर इसमें मिलती है, उसको रिवर ऑफ डेथ भी कहा जाता है। फिर अटक के पास काबुल रिवर जो काबुल से आता है अफगानिस्तान से, वो इसमें मिल जाता है। और पाकिस्तान में ये रिवर कहाँ पर इंटर होता है, इंदस कहाँ पर इंटर होता है, दर्दिस्तान नाम का रीजन है, वहाँ पर चिल्लास नाम की जगह है, वहाँ पर पाकिस्तान में इंटर होता है। और फिर बाकी जो रिवर होते हैं, चनाब है, झेलम है, सतलुज, रवि, ब्यास, ये पांचों मिलकर पंजनड़ बनाते हैं, ठीक है। पंजनड़ का मतलब पांच रिवर, तो ये पांचों रिवर जो है पंजनड़ जो है ये कहाँ पर मिलते हैं, खुद ये पांचों जो मिलते हैं अलग अलग जगहों पे मिलते हैं। जैसे चनाब और सतलुज जो है वो उधर जहांग के पास मिलते हैं, वो मैं आगे आगे आने वाले लेक्चर में आपको बताऊंगा कौन कहाँ पर मिलता है। झेलम चनाब के साथ कहाँ पर मिलता है, चनाब रवि के साथ इन कहाँ पर मिलता है, वो अलग लेक्चर में। लेकिन अभी इतना याद रखो कि पांचों जब मिलते हैं तो पांचों मिलकर पंजनड़ बनाते हैं। और पंजनड़ कहाँ पर बनता है, पंजनड़ बनता है उच शरीफ के पास, मुजफ्फरगढ़ के अंदर, ठीक है। और फिर ये पंजनड़ जब ये मिलता है, फिर ये पंजनड़ आगे चलता हुआ इंदस में मिलता है मिथनकोट के पास, ओके। और फिर फाइनली पाकिस्तान से बहते हुए, कराची से बहते हुए ये रिवर इंदस रिवर जो है ये अराबियन सी में मिल जाती है साउथ ऑफ कराची। तो ये इसका मौत है। तो यहाँ से लेकर ओरिजिन से लेकर मौत तक इसका सफ़र हमने तय कर लिया, ठीक है। अब इसकी ट्रिब्यूटरीज की बात करें, देखो ट्रिब्यूटरीज क्या है, देखो सपोज करो ये रिवर ऐसे कोई चल रहा है, ओके। अब इसके अंदर जो जो नदियाँ आकर मिलेंगी वो इसकी ट्रिब्यूटरीज होंगी। जैसे यहाँ से इस साइड से अगर कोई आ रहा है, अब डिपेंड करता है इसकी डायरेक्शन से, अगर इसकी डायरेक्शन ऐसे है तो इस साइड से जो नदी आ रही है ये कौन सी साइड है इसकी राइट, तो इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज कहलाएंगी। और जो इस साइड से दूसरी वाली साइड से आ रही है तो ये इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज बनेंगी, ओके। अब बात करते हैं इंदस के लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की। अच्छा, एक टर्म होती है डिस्ट्रीब्यूटरीज। सपोज करो ये नदी कोई चल रही है, अगर ये दो हिस्सों में बढ़ जाती है, जितने भी हिस्सों में बढ़ जाती है वो उसकी डिस्ट्रीब्यूटरीज कहलाएंगी, ये भी याद रखना, ठीक है। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें, लेफ्ट बैंक यानी ये इंदस रिवर ऐसे चल रहा है और जो ऐसे आकर मिलेंगी, सॉरी ऐसे नहीं, ऐसे आकर इस साइड से आकर जो मिलेंगी, इस साइड से आकर जो मिलेंगी वो होंगी इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज, और ऊपर से आकर जो मिलेंगी वो होगी इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज। तो लेफ्ट में कौन कौन सी है, झेलम है, रवि है, चनाब, सतलुज, ब्यास, ज़ंस्कार, सोरू, सोन, पंजनड़, ठीक है, ये इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें यानी जो यहाँ ऊपर से आकर मिलती है, और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज जो है ये लगभग सारी की सारी जो सुलेमान रेंज से निकलती है, ये भी एग्जाम में पूछा गया था। तो इसमें श्योक है, गिलगिट है, हुंजाई, स्वात, कुन्नर, काबुल, जमाल, जोब, शिगर। शिगर पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था। देखो ये सारी ट्रिब्यूटरीज याद रखना क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है इसकी कौन सी, ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है। तो शिगर पिछली बार पूछी गई थी। गास्टिंग, दरास, तोची, वाइबो, शंगर, ये सब जो है इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। और मेजर ट्रिब्यूटरीज की बात करें जो ज़्यादा बड़ी हैं उसमें है झेलम है, चनाब है, रवि, सतलुज, ब्यास। इनके बारे में ये जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं इनके बारे में हम अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि इनसे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, लेकिन वो अगले लेक्चर में, ठीक है।
अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो इंदस के बारे में आपको याद रखना है। देखो इंदस को सिंधु रिवर भी कहते हैं, बहुत आसान है याद रखना, सिंधु रिवर या सिंधु नदी या दरियाए सिंध भी इसको कहते हैं। तिब्बत में इसको शिंगी खंबा कहा जाता है, यानी तिब्बत से जब ये निकलता है ना, जो उसका हेड स्ट्रीम होता है स्टार्टिंग वाला, ठीक है, जहाँ से ये निकलता है उसको शिंगी खंबान कहते हैं। ये पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था, मैं आपको एग्जाम वो पेपर भी दिखाऊंगा, ठीक है, जिसका मतलब होता है लाइन्स मोस्ट। उसके बाद वेस्टर्न मोस्ट हिमालयन रिवर है। वेस्टर्न मोस्ट का मतलब है यानी ये हिमालयन रिवर है, यानी एक सेकंड, यानी अगर मैं ये इंडिया का मैप यहाँ पर ड्रा कर रहा हूँ कुछ इस तरह से, तो वेस्टर्न मोस्ट हिमालयन रिवर कौन सा आएगा? देखो एक तो ब्रह्मपुत्र यहाँ से कहीं आता है, ठीक है, गंगा यहाँ से निकलेगी, लेकिन हिमा ये इंदस जो है वो यहाँ से इस तरह से बह रहा होता है। तो ये आ गया ईस्टर्न मोस्ट ब्रह्मपुत्र और सेंटर में आ गई आपकी गंगा और वेस्टर्न मोस्ट आ जाएगा आपका इंदस रिवर, ठीक है। तो ये तीन हिमालयन रिवर हैं इंदस के और उनमें सबसे वेस्टर्न मोस्ट कौन सा है, वो है Indus river. Longest and national river है ये पाकिस्तान का, यानी पाकिस्तान का सबसे लंबा दरिया भी यही है और नेशनल रिवर भी है। इंदस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है, जिसको हड़प्पा सिविलाइजेशन भी कहते हैं, ये इसी के बेसिन्स, इसी के किनारों पे, इसी के बैंक से आराम आराम से वो फ्लोरिश करना स्टार्ट हो गई और फैलती गई। उसके बाद टोटल लेंथ की अगर बात करें, टोटल लेंथ यानी तिब्बत से लेकर लद्दाख, पाकिस्तान, इंडिया, पाकिस्तान और तिब्बत सारा मिलाकर 2880 है। और उसके बाद इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया में टोटल इसकी लेंथ एनसीईआरटी के अकॉर्डिंगली अगर चले तो 1114, लेकिन बहुत सारी स्टैंडर्ड बुक्स में जो है 709 किलोमीटर भी दिया है। तो याद रखना ये दोनों कभी एग्जाम में नहीं आएंगे, दो में से कोई एक ही लेंथ आएगी, या तो 1114 आएंगी या तो 709, तो दोनों ही ये करेक्ट हैं। तो पिछली बार पेपर आया था, JKPSC ने उसको लिया था, तो उसने उन्होंने 709 किलोमीटर लेंथ दी थी, तो वो जब आंसर की मैंने चेक किया तो वहाँ पर 709 जो है उन्होंने करेक्ट आंसर दिखाया था, तो इसलिए डरने की कोई बात नहीं। 1114 एनसीईआरटीज़ में दिया है, 709 भी जो है बहुत सारे स्टैंडर्ड बुक्स में दिया था, तो इसमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए दोनों कभी साथ में नहीं आएंगे। इंदस वाटर ट्रीटी हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, इसके बारे में हम अच्छे से स्टडी करेंगे अभी नाइनटीन सिक्सटीज़ में। और ये एक प्रीनियर रिवर है, प्रीनियर रिवर का मतलब होता है जो पूरे साल बहता है, ठीक है। ओके, I hope यहाँ तक चीज़ें क्लियर होगी। इंदस वाटर ट्रीटी से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं एक ही एग्जाम में। JKPSC ने कुछ दिन पहले लिया था असिस्टेंट रजिस्ट्रार का पेपर, उसमें एक ही एग्जाम में दो क्वेश्चन आए थे, एक इंदस रिवर से और एक इंदस वाटर ट्रीटी से, ठीक है। तो नाइनटीन सिक्सटीज़ में ये हुई थी, एग्जैक्ट डेट इसकी याद रखनी है 19 सितंबर 1960। कहाँ पर हुई थी? कराची में हुई थी। किसके बीच में हुई थी? इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुई थी। किसके लिए? इंदस रिवर के रिलेटेड, इंदस रिवर सिस्टम जो है ना, जितने भी इसके ट्रिब्यूटर्स वगैरह उसके रिलेटेड हुई थी, उसके वाटर शेयर के रिलेटेड हुई थी, ठीक है, यानी कौन कितना वाटर यूज़ करेगा। तो इसमें क्या कहा गया था कि 80% जो वाटर होगा इन छः रिवर्स का, ठीक है, ये पंजनद और ये बाकी इंदस, इन छः रिवर्स का जो 80% वाटर होगा वो पाकिस्तान जो है पाकिस्तान को एलोकेट किया गया था। उसमें से देखो ये पूछा जाता है कि तीन ईस्टर्न रिवर जो हैं, ब्यास, रवि, सतलुज, ईस्टर्न रिवर्स, ठीक है। तो ईस्टर्न कौन से आ जाएंगे? ये जो इस साइड है, ये आ गया ब्यास, सतलुज और रवि। तो इनकी मैनेजमेंट का काम इंडिया करेगा, लेकिन जो तीन वेस्टर्न रिवर हैं, झेलम, चनाब, रवि। तो इनकी जो मैनेजमेंट का काम है, तो इनकी मैनेजमेंट का काम कौन करेगा? सॉरी, इंदस, चनाब और झेलम, इनकी मैनेजमेंट का काम कौन करेगा? इनकी मैनेजमेंट का काम पाकिस्तान करेगा। ये कुछ कुछ इसमें कहा गया था। अब इंपॉर्टेंट चीज़ें जो इसमें याद रखना है, जो कई बार पूछा जाता है, पहला कहाँ पर हुआ था? कराची में हुआ था 19 सितंबर 1960। इंडिया की तरफ से कौन थे? प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू, और पाकिस्तान की तरफ से थे मोहम्मद अयूब खान। देखो एक ट्रिक समझाता हूँ, एक बार ट्रिक की गई थी एग्जाम में, वहाँ पर लिखा था पाकिस्तान की तरफ से प्राइम मिनिस्टर अयूब खान, ठीक है, और उन्होंने कहा था which of the following statement is not correct, ठीक है, तो which of the following statement is not correct, कुछ इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ था। तो वहाँ पर उन्होंने लिखा था प्रेसिडेंट की जगह प्राइम मिनिस्टर, और वहाँ पर उसने सबको करेक्ट किया, उसने कहा कि ऑल ऑफ these, कि सारी ठीक है, लेकिन सारी ठीक नहीं थी, उसमें से वो थर्ड स्टेटमेंट गलत थी जहाँ पर प्रेसिडेंट की जगह प्राइम मिनिस्टर लिखा था। तो ये याद रखना, इंडिया की तरफ से प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, और पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद अयूब खान जो थे वो प्रेसिडेंट थे पाकिस्तान के, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर नहीं थे। इंटरमीडिएटर कौन था, यानी जिसने ये ट्रीटी इन दो के बीच में करवाई थी, तो वो था वर्ल्ड बैंक, जिसको उस टाइम पे कहते थे international bank for reconstruction and development. तो कभी वर्ल्ड बैंक आएगा तो कभी international bank of reconstruction and development आएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं, एक ही बात है। अब बहुत सारी बार, कई बार क्या होता है, इंडिया की तरफ से कौन है पंडित जवाहरलाल नेहरू, पाकिस्तान की तरफ से कौन है मोहम्मद अयूब खान, लेकिन ये भूल जाते कि वर्ल्ड बैंक की तरफ से कौन था। तो वर्ल्ड बैंक की तरफ से याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट विलियम इल्फ थे, चांसेस हैं ये पूछ जाए, पूछ लें, तो विलियम इल्फ थे वर्ल्ड बैंक की तरफ से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इस ट्रीटी की थी, जो उम्मीद करता हूँ मुझे आपको अच्छे से समझ आई होंगी। ये सारे पॉइंट इसके याद रखना, डेट याद रख लेना, पाकिस्तान की तरफ से कौन था, इंडिया की तरफ से कौन था, वर्ल्ड बैंक की तरफ से कौन था, और कितना वाटर पाकिस्तान को एलोकेट किया गया था, कौन से रिवर जो है उनका, उनकी मैनेजमेंट का काम इंडिया करेगा और कौन से रिवर की मैनेजमेंट का काम जो है वो पाकिस्तान करेगा, ये इस ट्रीटी में दिया गया था और इनको अच्छे से याद रखना। अब देखो, अगर आपने लेक्चर अच्छे से देखा होगा तो आप इनका आंसर दे, दे पाओगे, उतना कुछ मुश्किल है नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, which international agency act as a mediator between India and Pakistan on the Indus water treaty. तो इंडस वाटर ट्रीटी में कौन सी इंटरनेशनल एजेंसी ने एक मीडिएटर का काम किया था? क्या वो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड या international union of conservation of nature, world bank, या ये क्या लिखा world wild life fund of nature. Okay, तो इसमें राइट आंसर क्या है? ओबियसली राइट आंसर यहाँ पर क्या है, ऑप्शन सी है, यानी वर्ल्ड बैंक है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। बस ज़रूरत ये थी, देखो चीज़ें वही पूछी जाती जो आपने पढ़ी होती हैं, ठीक है। ज़रूरत ये होती है कि आपने जो पढ़ा आप उसको बार बार रिवाइज़ करो, बार बार रिवाइज़ करो, ताकि आपके माइंड में वो बैठे। और अगर आपको थोड़ी देर के लिए लगता है कि मुझे भूल गया, लेकिन जब आप पेपर देखोगे, ऑप्शंस देखोगे, आपको खुद समझ आएगा कि ऑप्शंस के अकॉर्डिंगली ये सही आंसर फिट बैठता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, consider the following statement which is not correct statement. इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? देखो इस पर ध्यान देना, क्या पूछा है, not correct, यानी फॉल्स हमने ढूंढना है। तो Shingi Khambab is its head stream, किसका? इंदस रिवर के बारे में पूछ रहे थे। शिंगी खबाब क्या इसका हेड स्ट्रीम है? श्योक और शिगर ये इसकी ट्रिब्यूटरीज है, और its total length is seven hundred nine kilometre. क्या इसकी लेंथ जो है सेवन हंड्रेड नाइन किलोमीटर है या नहीं है?
देखो अब किसी ने इसको फर्स्ट एंड सेकंड किया है कि फर्स्ट एंड थर्ड जो है वो गलत है, यानी फर्स्ट गलत है और थर्ड गलत है। या तो उसको शायद अच्छे से उसने पढ़ा नहीं, उसने शायद उसको ट्रू समझा है, करेक्ट स्टेटमेंट समझकर शायद फर्स्ट एंड थर्ड को करेक्ट किया है। लेकिन हमसे पूछा गया not correct, इसमें गलत कौन सा? देखो शिंगी खबाब जो तिब्बत में मैंने कहा इसकी जो हेड स्ट्रीम है शिंगी खबाब उसको कहा जाता है लायंस माउथ, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। उसके बाद शियोक और शिगर दोनों इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। शियोक जो रिवर ऑफ डेथ है, शिगर इसकी ट्रिब्यूटरीज है, मैंने पीछे पढ़ा है, वो इसकी ट्रिब्यूटरी, इसलिए ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। टोटल लेंथ इसकी कितनी है, 709 किलोमीटर है, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तो तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, इसमें फॉल्स कुछ नहीं, तो इसका आंसर जो है वो डी आएगा और ये वेरीफाइड है, मैंने आंसर की पे चेक किया है। क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर डी है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बस ज़रूरत ये होती है कि आप अच्छे से क्वेश्चंस को देखें, आपने अच्छे से जो भी चीज़ पढ़ी उसको अच्छे से एनालाइज किया हो, अच्छे से उसको रिवाइज़ किया हो, तो आपकी सारी चीज़ें जो है, आपकी सारी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर पसंद होगा। बाकी जितने भी आगे के टॉपिक होंगे उनको आगे से हम आराम आराम से डिटेल में स्टडी करेंगे, जो रिवर होंगे उनको अच्छे से स्टडी करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी उनके ऊपर सॉल्व करेंगे। Thank you so much, bye bye, take care.